हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. यदि आप बीमारियों से बचना चाहते हैं, prevention करना चाहते हैं और आपको यदि कोई वात पित्त कफ का इफ़ेक्ट है, यानी आपकी बॉडी में स्टिफनेस रहती है या फिर आपको बहुत ज़्यादा दर्द होता है या खांसी रहती है या आपको न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, तो सबसे पहले आवश्यकता इस बात की है कि आप अपनी बॉडी को समझें। आयुर्वेद के अनुसार बॉडी को क्लासीफाइड किया गया है तीन कैटेगरी में, वात, पित्त और कफ। यानी बॉडी के अंदर, हमारी बॉडी में जब वात पित्त कफ का रेशियो बिगड़ जाता है, यानी कि जब हमारी बॉडी के अंदर जो प्रवृत्ति है वात की, पित्त की, कफ की, जब इसमें डिस्टर्बेंस होता है और एक दोष बहुत ज़्यादा डोमिनेट करने लग जाता है, तब हमें बीमारियां होती हैं या फिर हमें कुछ सिम्टम्स आते हैं, कुछ तकलीफ़ें होती हैं। तो आयुर्वेद के अनुसार तीन कैटेगरी हैं, वात, पित्त, कफ। और ये हमारी जो बॉडी है उसमें हमारी जो बॉडी है फाइव एलिमेंट से आ, मिलके बनी है, जिसमें कि आपका सन है, आकाश है, फिर आपका अर्थ है, फायर है, वाटर है। यानी ये फाइव एलिमेंट्स का जो इंटरेक्शन है उससे हमारी बॉडी बनी है और उस इंटरेक्शन के कारण ही हमारी बॉडी के अंदर जो कैटाबॉलिक एनाबॉलिक फंक्शन है, यानी शरीर के अंदर जो आपके बॉडी के फंक्शन हैं वो परफॉर्म होते हैं, तो बॉडी को बैलेंस करते हैं। तो यदि आपके बॉडी का वात पित्त कफ में से कोई भी एक नेचर यदि बहुत ज़्यादा डोमिनेट करती है और बिगड़ जाता है इंटरेक्शन होने के कारण, तो फिर आपको कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। आयुर्वेद के अनुसार फाइव एलिमेंट्स से हमारी बॉडी बनी है और फाइव एलिमेंट्स के इंटरेक्शन से और उनके डोमिनेंस में गड़बड़ी होने के कारण ही हमें बीमारी होती है। यानी दूसरे शब्दों में मैं कहूँ तो हर इंसान के अंदर जन्म से एक दोष डोमिनेट करता है, यानी किसी में वात डोमिनेट करेगा, किसी के अंदर पित्त डोमिनेट करेगा और किसी के अंदर कफ डोमिनेट करेगा। दूसरा और तीसरा जो हमारे बॉडी के अंदर होता है दोष, वो कई बार न्यूट्रल या सबसाइड रहता है, ये उतना ज़्यादा रिएक्टिव नहीं होता, लेकिन एक दोष डोमिनेट करना स्टार्ट कर देता है और हम बीमार हो जाते हैं। तो सबसे पहले यदि आपको बीमारियों से बचना है और बीमारियों को पूरी तरीके से ठीक करना है तो आपको वात पित्त कफ को समझना होगा। जब आप वात पित्त कफ को अपनी बॉडी का नेचर समझ पाएंगे तो उसके बाद आपका डाइट, आपका एक्सरसाइज, आपका ट्रीटमेंट और आपके सिम्टम्स का या बीमारी का मैनेजमेंट कम्प्लीटली आसान हो जाएगा और आप भी उसमें काफ़ी हद तक कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। यानी खुद समझ के आप खुद अपनी बीमारी को ना केवल ठीक कर सकते हैं बल्कि उससे बच भी सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि बात को हम कैसे पहचानें। सिम्टम्स के आधार पे हम बात को इजीली पहचान सकते हैं। बात का सबसे ज़्यादा इफेक्ट जो हमारे सिस्टम पे आता है वो रेस्पिरेटरी सिस्टम पे आता है।
और बात से हमारे नर्व्स में इन्फ्लामेशन आती है, बात इफेक्ट बढ़ने से हमारे मसल्स में इन्फ्लामेशन आती है, हमारे जॉइंट्स कमज़ोर होते हैं। और आप देखेंगे कि बात इफेक्ट यदि बहुत ज़्यादा हो जाए तो लोगों को मॉर्निंग में स्टिफनेस होती है, पेन होता है, क्रैम्प्स आते हैं और गठानों में कई बार दर्द भी होता है। बात प्रवृत्ति वाले जो इंसान हैं उसमें थोड़ा सा एंजाइटी होती है, वो बहुत ही एग्रेसिव होते हैं नेचर में, बहुत ही डोमिनेट नेचर के होते हैं और कई बार देखा जाता है कि उनको कॉन्स्टिपेशन बना रहता है कुछ समय तक, स्लीप ही महसूस करते हैं। ये लोग बड़े थिन होते हैं, ये बहुत ज़्यादा फैटी नहीं होते। फिर न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं, डिप्रेशन और एंजाइटी के लिए बहुत ज़्यादा प्रोन होते हैं बात वाले लोग और ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, एग्रेशन में बहुत रिएक्शंस देते हैं, हाइपर सेंसिटिव होते हैं। और कई बार ये देखा जाता है कि ड्यू टू द मतलब पेन के कारण या स्टिफनेस के कारण या जो क्वालिटी ऑफ हेल्थ है वो थोड़ी सी इनकी डिस्टर्ब रहती है, तो ये थोड़े चिड़चिड़े और इरीटेटेड भी रहते हैं। तो बात इफेक्ट को यदि आपको समझना है तो रेस्पिरेटरी सिस्टम पे बात इफेक्ट सबसे ज़्यादा होता है। फिर यदि बात कंटिन्यूसली बना रहता है तो जैसे अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है, नेजल कंजेशन है, स्टिफनेस है, मतलब ये फ्रीली महसूस नहीं करते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम के लेवल पे। तो ये तो हुई बात प्रवृत्ति वाले लोग। इसके बाद आते हैं पित्त वाली प्रवृत्ति क्या होती है। पित्त वाली प्रवृत्ति के जो लोग होते हैं इनको जीआई लेवल पे कुछ ना कुछ इशू बना रहता है, कई बार एब्डोमेन पेन देखा जाता है, जीआई सेंसिटिवनेस होती है, ओबेसिटी इनको रह होती है, अल्सर है, आईबीएस है, क्रॉन्स है, इंडाइजेशन है, एसिडिटी है, हाइपर सेंसिटिव होते हैं ये पेट को लेके। तो पेट से संबंधित जो समस्याएं वो इनको थोड़ी सी ज़्यादा होती हैं। इसके बाद आते हैं कि हम कफ इफेक्ट, कफ इफेक्ट को कैसे पहचानें बॉडी में। जिन लोगों को कफ की प्रवृत्ति होती है उन लोगों की इंटेस्टाइन और रेस्पिरेटरी सिस्टम दोनों बड़े सेंसिटिव होते हैं, यानी इनको कफ कोल्ड हो सकता है, जुकाम हो सकता है, पेट बहुत जल्दी जल्दी इनका ख़राब होता है, ओबेसिटी इनको होती है, बड़े हैवी होते हैं, फैटी लीवर, डायबिटीज़ है आपका, हाई ब्लड प्रेशर है और जितने भी लाइफ स्टाइल इशू हैं इन लोगों को थोड़े ज़्यादा होते हैं। स्लीपी ये रहते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा स्लीपी महसूस करते हैं, डिहाइड्रेशन होता है और एक कमज़ोर भी होते हैं और इनका जो वेट है वो बहुत जल्दी से नहीं बढ़ता है, यानी कि जब इंटेस्टाइन सेंसिटिव होगा तो डिहाइड्रेशन का रिस्क थोड़ा सा बना रहता है। तो क्लियरली तीनों के अपने सिम्टम्स हैं और तीनों की प्रवृत्ति का अपना इफेक्ट है सिस्टम के ऊपर। तो यदि आप बात में आते हैं तो आपके लिए फूड अलग होगा, एक्सरसाइज अलग होगी, ट्रीटमेंट अलग होगा और आपका मैनेजमेंट अलग होगा। यदि आप पित्त में आते हैं तो उसके लिए फिर लाइन ऑफ ट्रीटमेंट बिल्कुल डिफर होगा और यदि आप कफ की प्रवृत्ति में आते हैं तो आपका लाइन ऑफ ट्रीटमेंट बिल्कुल डिफर होगा। तो सबसे पहले ज़रूरत इस बात की है कि आप अपनी बॉडी टाइप डिसाइड करें बात पित्त कफ के अनुसार, और आप जिस कैटेगरी में आते हैं फिर उस कैटेगरी के हिसाब से आप अपने को ट्रीट करें। नेक्स्ट वीडियो में हम बात इफेक्ट पे वीडियो बनाएंगे, बात का मैनेजमेंट हम आपको बताएंगे, पित्त का और कफ का भी वीडियो अलग-अलग बनाएंगे और उसका मैनेजमेंट भी हम आपको बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.